ऑफ शेयर्स में अच्छी तेज़ी देखने को मिल रही है। निफ्टी के टॉप गेनर्स में हम टाटा स्टील, titan, टाटा मोटर्स इन सभी के नाम देख रहे हैं। पर titan आज एकाएक करीब दो से ढाई परसेंट की तेज़ी हमने आफ्टरनून सेशन में आते हुए देखी थी। कैसे देख रहे हैं आप इसको चार्ट्स पे और इतनी तेज़ी के बाद अब कौन से लेवल्स के दरवाजे खुल रहे हैं?
जी देखिए, बहुत एक लिमिटेड स्टॉक्स होते हैं जो हर बार अपने एक मूविंग एवरेजेस को काफी अच्छा सपोर्ट ले, लेके बाउंस करते हैं। उनमें से एक रहेगा titan. आप titan को देखिए, हंड्रेड मूविंग डे एवरेज जब भी वो टच करता है और वहीं से ही अच्छी रिवर्सल देता है। अच्छा, यहाँ पे चार्ट का देखें तो दिसंबर लास्ट वीक में स्टॉक ने एक न्यू हाई की तरफ अप्रोच किया था, लेकिन उसके बाद एक कंसोलिडेशन फेज था और आज वो अपना एक कंसोलिडेशन ब्रेकआउट करके न्यू लेवल्स की तरफ अप्रोच कर रहा है। तो जिनके पास होल्डिंग है बिल्कुल बने रहिए निश्चिंत होकर। यहाँ पे आप एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस की तरह थ्री सिक्स फाइव जीरो को यूटिलाइज कीजिए। अपसाइड में लग रहा है कि ये पहला टारगेट रहेगा करीबन चार हजार रुपए का।
राइट, तो अपसाइड में करीब चार हज़ार के टारगेट्स जो हैं titan के लिए आते हुए। पर आ, एक बार सुमित, पॉलीकैब के लिए भी अब कौन से लेवल्स आ रहे हैं उस पर आप बता पाएंगे? देखिए, खबरों के दम पे काफ़ी एक्शन में रहा है पॉलीकैब पर। कल भी जेफरीज की रिपोर्ट आई थी, वो तो सात हज़ार का लक्ष्य इस पे बता रहे हैं। हालांकि बैन में ज़रूर है ये स्टॉक, पर फिर भी आज तीन परसेंट की तेज़ी है। आ, क्या कोई चार्ट चेक पे कोई लेवल्स आप हाईलाइट करना पसंद करेंगे?
देखिए, ये स्टॉक अब बोला जाए तो एक ट्रेडर्स के लिए ही है सिर्फ, लेकिन जिनको लंबा नजरिया है तो ओवरऑल वीकनेस है, अपने ओवरऑल सभी एवरेजेस के नीचे काम कर रहा है। जो दो चार सेशंस पहले यहाँ पे ब्रेकडाउन आया था तो अपने 200 मूविंग डे के नीचे ही ओपन हुआ था, तो हमें लग रहा है कि यही अब एक रेजिस्टेंस का भी काम है। तो मैं फिलहाल तो न्यू एंट्री को अवॉइड करूंगा जब तक ये स्टॉक अपना 4500 के लेवल्स के ऊपर सस्टेन नहीं कर रहा। 4500 के ऊपर अगर ये सस्टेन कर रहा है तो एक बार ये गैप फिलअप करने के लिए आ सकता है 4850 के लिए, but till the time one can utilize for the fresh selling opportunity, तो ये rise on sell on rise का ही कैंडिडेट रहेगा।